Hey what's up guys, Anuj here and welcome to the complete web development course. और आज हम बात करने वाले हैं CSS के अंदर transform property के बारे में। आज हम देखेंगे कि CSS के अंदर transform कैसे करते हैं, स्केल, रोटेट, स्क्यू, ये सब समझ रहे होंगे अच्छे से। इसके बाद इन्हीं की हेल्प से हम देखेंगे कैसे एनिमेशन काम करते हैं CSS के अंदर, ट्रांजिशन animation एंड then जो नॉर्मल एनिमेशन होती है जिनसे हम काफ़ी अच्छी cool cool complex loading animation बना रहे होंगे, वो सब देख रहे होंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं CSS के अंदर transform property कौन कौन सी होती है। तो हमारे पास होती है स्केल, स्क्यू, translate और रोटेट, ये चार प्रॉपर्टीज, और इनको एक एक करके देख रहे होंगे। The transform property applies a 2D और 3D transformation to an element. This property allows you to rotate, scale, move, skew element. तो ये सब देखेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे, एक होता है transform ओरिजिन, वो कैसे काम करता है वो भी देखेंगे आज, ठीक है। तो मूव करते हैं अपने कोड के अंदर। यहाँ पर हमने एक फोल्डर बना लिया CSS transform करके, इसके अंदर एक index dot H T M L और style dot C S S मैंने बना लिया है ऑलरेडी, और बहुत ही बेसिक सा उसमें कोड लिखा है। जैसा आप देख सकते हैं HTML के अंदर कुछ नहीं है, दो डिव्स हैं बेसिकली। एक ये कंटेनर डिव है जो कि आपको बाहर दिखाई दे रहा होगा, ये टील कलर का जो है, एंड then इसके अंदर जो ये ऑरेंज कलर का है, दिस इज द बॉक्स, ठीक है। तो कंटेनर के अंदर बॉक्स है, बॉक्स के अंदर बॉक्स लिखा हुआ है। और इनके अगर हम CSS देखेंगे तो ये भी बहुत सिंपल है। कंटेनर को हमने विड्थ और हाइट दे दिया 400 पिक्सल की, बैकग्राउंड कलर दे दिया है, और मार्जिन ऊपर नीचे से 80 पिक्सल का और लेफ्ट राइट से ऑटो, सो that ये बड़ा वाला जो बॉक्स है ये सेंटर में आ जाएगा। उसके अंदर जो छोटा वाला बॉक्स है उसकी विड्थ और हाइट 200 पिक्सल है, बैकग्राउंड कलर हमने ये दे दिया टोमेटो, इसके अंदर का फॉन्ट साइज हमने बड़ा कर दिया है, और ये हमने तीन प्रॉपर्टीज इसमें लिख दी हैं जिसकी हेल्प से ये सेंटर में आ जाएगा। अगर मैं इन तीनों को हटा दूंगा यहाँ से तो ये देखो जो टेक्स्ट इसमें लिखा हुआ है बॉक्स नाम का, ये सेंटर से दूर चला गया। लेकिन अगर इसको सेंटर में लेके आना है तो डिस्प्ले फ्लेक्स करके हमने इसको सेंटर में लेके आ गए हैं इस तरीके से। इसके साथ ही हमने यहाँ पे एक transform की लाइन लिखी हुई है और एक एक करके सारे सारे transform समझने वाले हैं हम। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्केल transform के बारे में। तो स्केल की हेल्प से आप लोग किसी भी पर्टिकुलर डिव को स्केल कर सकते हो, एज इन आप उसको छोटा या बड़ा कर सकते हो एक्स या वाई डायरेक्शन के अंदर। अभी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है transform, उसके बाद लिखा है मैंने स्केल और उसके अंदर एक नंबर दे दिया मैंने 1। इसकी वैल्यू अगर मैं यहाँ पर 1 से करूँगा 0.5, तो बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू 1 होती है, लेकिन मैंने जैसे किया इसे 0.5, तो ये अपने साइज़ का 0.5 हो चुका है, ठीक है। तो इसका साइज़ अगर 100% था तो ये इसका हाफ हो चुका है from X as well as Y direction. अगर मैं इसको और छोटा करना चाहूँ तो सपोज करो 0.1, तो अब ये और छोटा हो जाएगा, 0.1 साइज़ का हो चुका है ये, ठीक है। Similarly I can write 2 here, तो अब ये दुगना हो जाएगा। तो बेसिकली हुआ क्या कि इसकी विड्थ थी 200 पिक्सल और हाइट भी 200 पिक्सल थी। अब मैंने स्केल 2 कर दिया इसका, तो ये दोनों डायरेक्शन में एक्स और वाई दोनों डायरेक्शन के अंदर डबल विड्थ और हाइट का हो चुका है। तो now this box is of 400 pixel width and 400 pixel height. इसके अंदर हम और चीज़ें डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि we can write scale X, और सिर्फ हम बता सकते हैं कि एक्स डायरेक्शन में ट्वाइस विड्थ हो जाएगी इसकी, ठीक है। तो अभी सिर्फ एक्स डायरेक्शन में बड़ा हुआ है, एक्स डायरेक्शन में इसकी विड्थ हो गया 200 टाइम 2, बेसिकली 400 पिक्सल, लेकिन वाई डायरेक्शन में अभी भी ये उतना ही है, 200 पिक्सल का ही है। We can also define scale Y here like this, तो स्केल वाई, और यहाँ पर हम डिफाइन कर सकते हैं let's say 1.5, तो अब ये वाई डायरेक्शन में 1.5 टाइम बड़ा होगा, लेकिन एक्स डायरेक्शन में ये 2 टाइम बड़ा हो चुका है। तो इस तरीके से आप इसकी ये दोनों प्रॉपर्टीज चेंज कर सकते हो। Apart from these two properties हमारे पास एक होता है स्केल जी।
ठीक है। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं there is a scale Z property as well, जिसके अंदर आप z direction में बता सकते हो कि कितना बड़ा होगा। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ टू, तो ये z direction में टू टाइम्स बड़ा हो चुका है। Z direction कौन सी होती है भैया? तो बेसिकली आपकी तरफ, कंप्यूटर से आपकी तरफ हम आ रहे हैं तो वो डायरेक्शन z direction होती है। ये जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन है this is X direction, vertical direction आपकी वाई डायरेक्शन होती है, एंड then जो एक थ्री डी डायरेक्शन होती है जो आपकी तरफ आती है कंप्यूटर के अंदर, वो होती है जेड डायरेक्शन। जेड डायरेक्शन में ये बड़ा हुआ है नहीं हुआ है उसका कुछ पता ही नहीं चलेगा ऐसे, ठीक है। लेकिन हाँ, ये जेड डायरेक्शन में भी टू टाइम स्केल कर चुका है। तो ये बेसिकली स्केल की प्रॉपर्टी होती है। स्केल एक्स वाई जी की हेल्प से आप लोग अलग अलग डायरेक्शन के अंदर स्केल डिफाइन कर सकते हो। वहीं पर सिंपल स्केल लिख के आप बता सकते हो। जैसे कि अगर मैंने सिर्फ स्केल लिखा तो ये बता देगा एक्स और वाई डायरेक्शन के अंदर कितना स्केल है। और अगर इसके अंदर मैंने एक और वैल्यू डाल दी, सपोज करो टू, उसके बाद वन पॉइंट टू, तो ये बता देगा स्केल एक्स कितना करना है और वाई कितना करना है। तो एक्स डायरेक्शन में टू स्केल करना है और वाई डायरेक्शन के अंदर वन पॉइंट टू स्केल करना है, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, which is called skew property. और इसकी हेल्प से आप लोग किसी पर्टिकुलर एंगल के अंदर उसको स्क्यू कर सकते हो। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे काम करेगा। तो if I write here skew and let's define here twenty degree, तो अब आप देखोगे कि यहाँ पर ये एक्स डायरेक्शन के अंदर, ये आपका एक्स डायरेक्शन है, तो उस एक्स डायरेक्शन के साथ इसने ट्वेंटी डिग्री का एंगल बना लिया इस डिव ने, और इसके अंदर जितना भी कॉन्टेंट है ये भी इसी के साथ स्क्यू कर गया है। तो हमारे अंदर जो बॉक्स लिखा हुआ था वो भी इस तरीके से एक तरीके से टेढ़ा हो चुका है, देख रहे हो यहाँ पे वो भी ट्वेंटी डिग्री स्क्यू कर चुका है। और अगर आपको इसके वाई डायरेक्शन में भी डिफाइन करना है तो आप यहाँ पे लिखोगे फोर्टी डिग्री, तो आप देखोगे कि ये एक्स डायरेक्शन के अंदर भी स्क्यू किया पहले और उसके बाद वाई डायरेक्शन के अंदर भी स्क्यू कर गया। तो अब यहाँ पर हमें दोनों चीज़ें देखने को मिल रही है। और अब ये कुछ इस तरीके से एक थ्री डी सी शेप ले रहा है यहाँ पर। और अगर हम यहाँ पर अपना एक्स डिफाइन कर दें जीरो डिग्री और सिर्फ वाई डायरेक्शन के अंदर फोर्टी डिग्री करें तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। अब ये सिर्फ वाई डायरेक्शन के अंदर फोर्टी डिग्री स्क्यू हो चुका है। तो ये स्क्यू प्रॉपर्टी होती है। इसके बाद हमारा आता है Translate प्रॉपर्टी। जरा इसको समझ लेते हैं। Translate की हेल्प से आप लोग किसी भी पर्टिकुलर डिव को किसी भी जगह पर Translate कर सकते हो, कहीं भी प्रेजेंट हो वो। फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो डिव है, मैं चाहता हूँ कि ये जहाँ पर अभी था पहले, for example if I remove this transform from here, तो आप देखोगे कि ये वाला बॉक्स यहाँ पर प्रेजेंट है। मैं चाहता हूँ कि ये इस जगह से कहीं और चला जाए, एक्स डायरेक्शन में कहीं चला जाए, वाई डायरेक्शन में कहीं चला जाए। तो इस जगह के रिलेटिवली मुझे इसे कहीं अगर भेजना है, इस सेंटर पोजीशन के रिलेटिवली, तो मैं इसे Translate कर सकता हूँ। तो ट्रांसफॉर्म सबसे पहले, उसके बाद Translate. Translate के अंदर आप देखोगे translate एक्स वाई जी, उसके बाद एक थ्री डी है एंड then translate है। सबसे पहले Translate की बात करते हैं। तो आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो कि एक्स डायरेक्शन में कितना दूर लेके जाना है, तो ट्वेंटी पिक्सल let's say. तो आप ये अपनी जगह से जहाँ पर ये था ना, सेंटर को आप समझो कि सेंटर जहाँ पर था वो सेंटर अपनी जगह से ट्वेंटी पिक्सल राइट साइड में जा चुका है। तो ये पूरा का पूरा बॉक्स भी इसके साथ आगे चला चुका है। If I write twenty pixel के बाद ऊपर यहाँ पर लिखता हूँ फोर्टी पिक्सल, तो अब ये वाई डायरेक्शन में फोर्टी पिक्सल नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स डायरेक्शन में यहाँ पर चला गया और वाई डायरेक्शन में नीचे आ गया। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ माइनस फोर्टी पिक्सल, तो आपने गैस कर लिया होगा कि अब ये वाई डायरेक्शन में ऊपर चला जाएगा। Similarly if I write minus twenty pixel here, तो अब ये एक्स डायरेक्शन में यहाँ पर चला जाएगा। यहाँ पर हम पिक्सल की बजाय जो भी हमारी यूनिट डायरेक्शन, यूनिट की वैल्यूज़ होती है, for example percentage, view width, वो सब भी हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ परसेंटेज, तो परसेंटेज का बहुत सही रोल होता है इसके अंदर। If I write percentage 50% इसको Translate करना है मुझे एक्स डायरेक्शन के अंदर, तो अब क्या होगा कि इस बॉक्स की जितनी भी विड्थ थी, इस बॉक्स की विड्थ थी हमारी 200 पिक्सल, राइट। तो ये 200 पिक्सल का 50% which is 100 pixel right side में चला जाएगा, ठीक है। तो ये जो लेंथ है, this length is now 100 pixel, और आप देख भी रहे हो कि हाँ ये इसके सेंटर में आ चुका है। और similarly if I write 50% and 50% again, तो यहाँ पर आप देखोगे ये वाला बॉक्स इस बड़े वाले बॉक्स के सेंटर में आ चुका है। तो इस तरीके से भी आप किसी पर्टिकुलर कंटेंट को दूसरे कंटेंट के अंदर सेंटर में लेके आ सकते हो by writing this translate property, ठीक है। Translate property की हेल्प से भी हम दूसरे डिप्स को सेंटर में लेके आ सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, which is called rotate property. इसकी हेल्प से आप लोग किसी भी डिप को रोटेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं चाहता हूँ कि ये वाला जो बॉक्स है, I want to rotate it in X Y and Z direction, तो आई कैन do that. तो इफ आई राइट रोटेट और उसके अंदर अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर 20 डिग्री, तो आप देखोगे कि ये जो बॉक्स है यहाँ पर जी डायरेक्शन के अंदर 20 डिग्री रोटेट कर चुका है। तो जी डायरेक्शन बेसिकली आपकी तरफ अगर इसके अंदर सपोज करो बीच में इस जगह पे, इस सेंटर वाली जगह पे मैंने एक पेंसिल लगा दी होती, तो उस पेंसिल के अराउंड ये वाला बॉक्स किस तरीके से रोटेट करेगा, दैट इज़ द डायरेक्शन, ठीक है। तो अभी फिलहाल ये इस जगह पे इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। We can rotate this in X and Y direction as well. तो if I write here rotate X, ठीक है, रोटेट एक्स लिखूंगा मैं तो 20 डिग्री ये एक्स डायरेक्शन में रोटेट कर गया है। तो एक्स डायरेक्शन कौन सी है, बेसिकली ये वाली डायरेक्शन, ठीक है। सपोज करो ये वाला एक्सिस है जिसके अराउंड ये रोटेट कर रहा है, तो उसके अराउंड ये इस तरीके से रोटेट कर रहा है। और अब ये देख रहे हो यहाँ पर थोड़ा सा छोटा हो चुका है। I can make it let's say sixty degree. तो अब ये इस डायरेक्शन में थोड़ा और रोटेट हो चुका है और नीचे वाला पार्ट आपकी तरफ और ऊपर वाला पार्ट आपसे दूर जा रहा है। यहाँ पर अगर हम इसे और रोटेट करें, let's say 90 degree rotate करेंगे, तो क्योंकि ये एकदम पेपर थिन होता है इसीलिए अब आपको ये दिखाई भी नहीं दे रहा है। And if I write let's say 100 degree, तो अब ये आपको थोड़ा सा दिखाई देगा, लेकिन अब इस बार ये उल्टा हो चुका है। देख रहे हो आप यहाँ पर ये उल्टा हो चुका है। And if I write 180 degree, तो अब ये दोबारा से आपको दिखेगा, लेकिन इस बार ये एकदम ही उल्टा हो चुका है बॉक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम रोटेट कर सकते हैं और अभी फिलहाल आप इस वाले एक्सिस के अराउंड रोटेट कर रहे हो। Similarly we can write rotate Y, और अब आप इस वाले वाई डायरेक्शन के अंदर जो एक्सिस है उसके अराउंड रोटेट कर रहे हो, ठीक है। If I write let's say 45 degree, तो आप देखोगे कि ये वाई डायरेक्शन में बेसिकली इस लाइन के अराउंड अब ये रोटेट कर रहा है, ठीक है। तो दिस इज द एक्सिस और ये अब ऐसे घूम रहा है थ्री डी में। आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आ रही हो। बाकी अगर आप नॉर्मल लिखते हो रोटेट जी, तो अब ये जेड डायरेक्शन में इस बेसिकली अगर हमारे पास एक एक्सिस होता है जो कि हमारी स्क्रीन से बाहर आ रहा होता है यहाँ पे, तो ये उसके अराउंड इस तरीके से रोटेट कर रहा है। And if you don't write this Z then by default भी ये ऐसे ही रोटेट कर रहा होता है। तो हमने चारों प्रॉपर्टी देख ली है और उन चारों को आप चाहो तो एक साथ भी लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल रोटेट भी करा दिया आपने, उसके बाद सपोज करो स्केल भी करा दिया एक्स वाई डायरेक्शन के अंदर 1.2 तो थोड़ा बड़ा भी हो गया है, साथ में आपने इसको स्क्यू भी करा दिया लेट्स से 30 डिग्री, तो अब ये कुछ ऐसा सा भी हो गया है, रोटेट भी हो गया, स्केल भी हो गया, स्क्यू भी हो गया। इसके अलावा हम चाहें तो इसको Translate भी कर सकते हैं लेट्स से 45 पिक्सल।
तो अब ये थोड़ा 45 पिक्सल एक्स डायरेक्शन में शिफ्ट भी हो जाएगा। तो ये सारी प्रॉपर्टी हम एक साथ भी डिफाइन कर सकते हैं। तो ये था हमारा सिंपल transform की प्रॉपर्टी। इसके बाद हम बात करने वाले हैं transform के अंदर ओरिजिन के बारे में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है transform origin property allows you to change the position of transformed elements. 2D transformations can change the X and Y axis of an element. 3D transformation can also change the Z axis of an element. तो बेसिकली इसकी हेल्प से आप लोग बता सकते हो कि आप जो transform कर रहे हो उसका ओरिजिन कहाँ पर है। फॉर एग्जाम्पल हम बता सकते हैं कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है, for example let's say this कि यहाँ पर हम इसे रोटेट तो कर रहे हैं 45 डिग्री और हमें पता है ये जी एक्सिस बेसिकली इस जगह पर ओरिजिन है transform का और उसके अराउंड ये रोटेट कर रहा है। बट what if हम इस डायरेक्शन में इस जगह से रोटेट कराना चाहें इसको, तो we can do that. So for that we will write transform origin and then we can write top left. तो अब क्या होगा, ये देख रहे हो ये इस पोजीशन के अराउंड, अब ये सपोज करो यहाँ पर हिंज है और उसके अराउंड ये 45 डिग्री रोटेट कर गया है इस तरीके से। And if we write just top here, तो अब ये बेसिकली सिर्फ टॉप के अंदर, मतलब आपका ये पॉइंट यहाँ पर है, रोटेट करने वाला पॉइंट ना इस जगह पर है और इसके अराउंड ये 45 डिग्री रोटेट कर गया है, ठीक है, because आप सेंटर से सिर्फ टॉप की साइड गए ओरिजिन में और यहाँ पे जाके आपने इसको 45 डिग्री घुमा दिया। तो similarly you can also write let's say scale. तो अब ये स्केल करना भी टॉप से स्टार्ट करेगा। तो scale if I write 2 here, तो आप देखोगे कि अब ये स्केल सेंटर से स्केल नहीं किया, इसने टॉप से स्केल करना स्टार्ट किया। अगर मैं यहाँ पे ये लाइन हटा दूंगा तो आप देखोगे ये सेंटर से स्केल करना स्टार्ट करेगा और अब ये ऊपर चला जाएगा। लेकिन हम चाहते हैं कि ओरिजिन बताना चाहते हैं कि स्केल करना कहाँ से स्टार्ट करना है, तो मैंने बता दिया कि स्केल करना आपको टॉप से स्टार्ट करना है, ठीक है। तो अब ये टॉप से स्केल करना स्टार्ट करेगा और उसके बाद नीचे की तरफ स्केल करेगा। If I write top left here, तो अब ये इस कॉर्नर से टॉप लेफ्ट कॉर्नर से बेसिकली इस कॉर्नर से स्केल करना स्टार्ट करेगा टू टू टाइम्स। तो ये यहाँ से भी टू टाइम्स चला गया और यहाँ से भी टू टाइम्स चला गया। तो अब ये वाला बॉक्स हमारे पीछे वाले बॉक्स के ऊपर एकदम कवर कर चुका है उसको।
और इसी के साथ साथ टॉप लेफ्ट के अलावा हम यहाँ पर परसेंटेज भी डिफाइन कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो, साथ में लेंथ भी डिफाइन कर सकते हैं। तो length in pixel and percentage, तो बेसिकली परसेंटेज बताएगा। अगर हम यहाँ पर लिखते हैं, दो वैल्यूज़ लिख सकते हैं। तो पहली वैल्यू होगी relative to the width in the X direction and दूसरी वैल्यू होगी परसेंटेज में रिलेटिव टू the height. और सपोज करो मैं यहाँ पर लिखता हूँ फिफ्टी परसेंट एंड यहाँ पर भी फिफ्टी परसेंट लिखता हूँ। तो ये इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली ये सेंटर से आ, अपना ये transform करना स्टार्ट किया इसने। लेकिन हम बता सकते हैं कि यहाँ से टॉप लेफ्ट से कितना दूर इसको लेके जाना है हमें, कितना दूर से ये ट्रांजिशन स्टार्ट करना है। एक काम करते हैं, यहाँ पर स्केल की जगह इसको बेटर समझने के लिए रोटेट transform करते हैं और रोटेट करते हैं इसको let's say 45 degree. तो अब ये ऐसे रोटेट कर रहा है और ये एग्जैक्ट सेंटर से रोटेट करना स्टार्ट कर रहा है, राइट। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि नहीं एग्जैक्ट सेंटर से रोटेट ना करें, थोड़ा ऊपर से रोटेट करना स्टार्ट करें, तो for example top left corner से अगर रोटेट करना स्टार्ट करें तो उसके लिए हम लिखेंगे जीरो जीरो। तो अब ये यहाँ से रोटेट करना स्टार्ट कर रहा है। आप लोग बता सकते हो कि अगर मुझे इस जगह से स्टार्ट करना है तो मैं एक्स डायरेक्शन में जा रहा हूँ, सपोज करो टेन परसेंट आगे, तो एक्स डायरेक्शन में टेन परसेंट आगे एंड वाई डायरेक्शन में जीरो। तो अब ये उस जगह से, इस वाले पॉइंट से रोटेट करना स्टार्ट किया इसने, ठीक है।
तो इस तरीके से आप लोगों का ये काम करता है। तो ये तो आपका होता है ज़ीरो से लेकर hundred percent based on the width and height, लेकिन इसके अलावा आप लोग पिक्सल वैल्यूज़ बेसिकली लेंथ भी डिफाइन कर सकते हो। For example you can define like this की हंड्रेड पिक्सल एक्स डायरेक्शन में और टू हंड्रेड पिक्सल वाई डायरेक्शन में यहाँ से इस पॉइंट से रोटेट करना स्टार्ट करें। Um, इसको अगर बेटर समझना तो एक काम करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर ना एक हवर स्टेट डिफाइन करता हूँ और इस हवर स्टेट के अंदर मैं एक ट्रांजिशन प्रॉपर्टी डिफाइन करूँगा। ट्रांजिशन प्रॉपर्टी को अभी हम समझेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, लेकिन उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से ये रोटेट कर रहा है। उसके अंदर मैं क्या करूँगा कि जब हवर कर रहा है तब मैं इसके ट्रांसफॉर्म को सेट कर रहा हूँ। तो अब ये हवर करने के टाइम पे ही रोटेट करेगा, ठीक है। हवर करने के टाइम पे ऐसे रोटेट कर रहा है, लेकिन हम चाहते हैं कि ऐसे रोटेट ना करे, एक स्मूथली रोटेट करे ये। तो उसके लिए मैं इस जगह पे एक ट्रांजिशन प्रॉपर्टी डिफाइन करूँगा, transition let's say zero point five second के अंदर ईज। तो आप देखोगे कि हम जैसे इसके ऊपर हवर करते हैं तो ये रोटेट करता है, ठीक है। और अब हमें समझ में आएगा कि कहाँ से रोटेट करना स्टार्ट कर रहा है। आप देख सकते हो कि ये इस पॉइंट से रोटेट करना स्टार्ट कर रहा है। ये देखो, जो पॉइंट इसमें हॉरिजॉन्टली हंड्रेड पिक्सल आगे और वर्टिकली टू हंड्रेड पिक्सल नीचे है, बेसिकली यही वाला पॉइंट, इस पॉइंट के अराउंड ये रोटेट कर रहा है, राइट। तो ये होता है आपका ट्रांजिशन और ट्रांसफॉर्म ओरिजिन, और इसके हेल्प से आप लोग बता सकते हो कि किस ओरिजिन के अराउंड आपको ट्रांसफॉर्म करना स्टार्ट करना है, राइट। इसके साथ हमने देखा ट्रांजिशन कैसे काम करता है, लेकिन इस ट्रांजिशन के अंदर और भी काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिनकी हेल्प से आप लोग ऐसे स्मूथ एनिमेशन बना सकते हो। ट्रांजिशन को समझ रहे होंगे, उसके बाद एनिमेशन को भी समझ रहे होंगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।